हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग? I hope कि सब बहुत अच्छे से होंगे। इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं सेक्शन बी के क्वेश्चन नंबर 17 के सॉल्यूशन के बारे में। अगर आपने इसे प्रीवियस वीडियो अभी तक नहीं देखा, साथ ही साथ आने वाले वीडियोस का सॉल्यूशन देखना चाहते हो तो कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे। साथ ही साथ अभी तक हमें TELEGRAM पे ज्वाइन नहीं किया तो उसका भी लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में। क्वेश्चन नंबर 17 के ए पार्ट में क्या है? Name the device which utilises unilateral action in the of a pn diode to convert AC into dc। यानी कि हमें क्या करना है कि एक डिवाइस का नाम बताना है जो कि, अ, AC को किस में कन्वर्ट कर रहा है, DC में कन्वर्ट कर रहा है। तो ये तो सिंपल सा है, सिंपल सा है। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, रेक्टिफायर। क्या होता है? रेक्टिफायर। बिल्कुल रेक्टिफायर जो होता है वो डिवाइस होता है जो कि, अ, pn diode में मतलब एक्चुअल में यूज होता है, और ये क्या करता है, AC को वो डीसी में कन्वर्ट करता है। ठीक है, तो यहाँ पर सिंपल फॉर्म में हम लोग इसका आंसर लिख देंगे क्या, that is rectifier. That is क्या, रेक्टिफायर। ठीक है, तो पहला का तो आंसर हो गया। सेकंड पार्ट में क्या दिया है, draw the circuit diagram of full wave rectifier, है ना। क्या लिखा हुआ है, full wave rectifier का आपको circuit diagram जो है वो बनाना है। अगर आप इस क्वेश्चन को पढ़ते है ना, तो क्योंकि जैसे दो क्वेश्चन रहता ना तो दोनों रिलेटेबल ही होते हैं, तो सेकंड पार्ट में भी रेक्टिफायर दिया था, तो वहां से अगर आपने चैप्टर पढ़ रखा होता तो आपको अचानक से क्लिक हो जाता। अगर आपको नाम में इशू हो रहा है तो, तो आप ए और बी दोनों को चेक कर लिया था, दोनों रिलेटेबल ही होंगे। चलो अब circuit diagram ड्रॉ करते हैं कि इसका circuit diagram कैसा होना चाहिए। तो सबसे पहले क्या बनाते हैं हम लोग, कुछ इस टाइप का बनाते हैं, है ना। ये हमें कुछ इस टाइप का देखने को मिलता है। फिर से बनाता हूं मैं, एक सेकेंड दे दो, है ना। कुछ इस टाइप का, इस टाइप से आपको देखने को मिलता है। फिर बीच में ऐसे ऐसे लाइंस बना देते हैं हम लोग, ठीक है। फिर इधर से आता है और फिर वही पार्ट रिपीट होगा, है ना, ऐसा ऐसा कुछ पार्ट आपको देखने को मिलेगा। फिर यहाँ पर क्या लगा होता है, डायोड लगा होता है। तो चलो फटाफट से यहाँ पर डायोड जो है उसको यूज कर दो। तो ये वाला पार्ट आपका हो गया डायोड का, है ना। ये वाला पार्ट आपका डायोड हो गया, ये वाला पार्ट आपका डायोड हो गया। डायोड को क्या कर दोगे, कनेक्ट कर दोगे आप। डायोड को क्या कर दोगे, कनेक्ट कर दोगे। दो डायोड लगा हुआ है, बताओ क्यों दो डायोड लगा हुआ है? रीजन है कि full wave rectifier है ये। क्या है बताओ, क्योंकि ये full wave rectifier, इसको कनेक्ट कर देंगे हम लोग, ठीक है। इसको हम लोग नाम देते हैं डी वन, यानी कि फर्स्ट डायोड है, और ये वाला पार्ट हमारा कौन सा है, that is D to, यानी कि ये हमारा सेकेंड डायोड है, ठीक है। कौन सा डायोड है, सेकेंड डायोड है। अब उसके बाद आगे हम लोग क्या करते हैं, आगे वाला पार्ट जो होता है इससे हम लोग एक वायर ले जाते हैं और इस वायर को हम लोग आगे कुछ इस टाइप से ले जाएंगे। सेम केस में यहाँ से एक आएगा जो कि आगे चला जाएगा और ये जो है वो हमें आउटपुट जो है वो प्रोवाइड करेगा। उसके साथ साथ, उसके साथ साथ हम लोग यहाँ से एक वायर निकालते हैं और इसमें बनाते हैं क्या, लोड रेसिस्टेंस, है ना, जिसको हम लोग नाम देते हैं किसको, आर एल का, आर एल का। और यहाँ से इसको हम लोग क्या कर देंगे, आउटपुट मिल जाएगा। इधर क्या मिल जाएगा हमें, तो इधर हमें मिल जाएगा क्या, आउटपुट, ठीक है। दो डायोड लगा है, डी वन और डी टू लगा रखा है। हालांकि ये कौन सा है, ये हमारा है सेंट्रिक टैप, है ना, ये हमारा सेंट्रिक टैप rectifier है। इसी टाइप से आप अगर चाहो तो ब्रिज rectifier भी बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, क्योंकि यहाँ पर बोला है full wave rectifier बनाना है, आपको जो मन करे वो सिंपल फॉर्म में जो है वो बना सकते हो, ठीक है। चलो अब अगर इसका वर्किंग पे आओ, अगर आप चाहो, हालांकि हम तो केवल फिगर पूछा गया था कि फिगर मतलब फिगर में क्या क्या होगा, तो वो तो सारा का सारा हमने यहाँ पर बना दिया है। अगर इसका वर्किंग देखना चाहो तो वर्किंग में आप समझ सकते हो कि दो टाइप्स के साइकिल आपको देखने को मिलता है। एक होता है पॉजिटिव हाफ साइकिल, एक होता है नेगेटिव हाफ साइकिल, है ना। पॉजिटिव हाफ साइकिल में क्या होता है कि ये वाला जो होता है वो आपका वर्क करेगा एज अ फॉरवर्ड बायस, है ना, जब पॉजिटिव हाफ साइकिल होगा। और इस केस में ये कैसा करेगा, that is reversed बायस की तरह, है ना, रिवर्स्ड बायस की तरह वर्क करेगा। जबकि नेगेटिव, नेगेटिव हाफ साइकिल में यही वाला आपका रिवर्स्ड, रिवर्स्ड बायस की तरह वर्क करेगा, जबकि ये वाला कैसा करेगा, फॉरवर्ड बायस की तरह वर्क करता है, ठीक है। तो ये आपने ऑलरेडी पढ़ रखा होगा जब ये rectifier वाला टॉपिक आपने कवर अप किया होगा। I hope कि ये पार्ट आपको एकदम क्लियर फॉर्म में समझ में आया होगा कि कैसे हमने इसका सॉल्यूशन जो है वो किया है। मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में क्वेश्चन नंबर 18 के सॉल्यूशन के साथ। कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे।